दोस्तों नमस्कार, लैंग्वेज साइंस चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जो यूपी में वैकेंसी नहीं आ रही है और यूपी वाले जितना इतराते हैं कि यूपी इनका बहुत आगे है, पीछे है, तो ख़ास करके पूर्वांचली यानी कि बुढ़वांचली लोग और यूपी के जो भी लोग मेरे चैनल पर जुड़े हैं और बिहार, झारखंड, ईस्ट इंडिया को भला बुरा कहते हैं, आज वही लोग देख लें इस वीडियो को कि यूपी का क्या हालत है और यूपी में क्या स्थिति है बेरोज़गारी की, कि यूपी वाले बिहार में आकर नौकरी ले रहे हैं। पहले आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद फिर मैं आगे विशेष चर्चा करता हूँ। ये वीडियो को आप देखें पहले।
जौनपुर। जौनपुर, यूपी से।
यस।
आप?
यूपी मुरादाबाद।
आप कहाँ?
यूपी बनारस से।
आप?
हम सर यहीं समस्तीपुर से।
आप कहाँ?
हम गाजीपुर उत्तर प्रदेश से हैं।
यूपी से?
जी जी।
आप सर?
उत्तर प्रदेश बनारस से आए हैं।
पाँच साल से सर यूपी में इंतजार करते करते यहाँ पहुँच गए हम लोग शिक्षक भर्ती।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी पाँच साल से कोई भर्ती नहीं दे रहे हैं।
बिहार सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद।
चेहरे पे मुस्कान है।
बिल्कुल है।
बिहार के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं नीतीश कुमार जी, उनको बहुत बहुत धन्यवाद।
यूपी वाले बाबा क्या कर रहे हैं जी?
यूपी में पुजारी की वैकेंसी निकाल रहे हैं, मंदिरों में पुजारियों की वैकेंसी निकाल रहे हैं।
अच्छा, पुजारी का जॉब मिलने वाला है।
हाँ तो पुजारी है सब घंटे बजाएंगे वहाँ यूपी वाले सब।
राम की जन्मभूमि अयोध्या से आप आ गए हैं। अयोध्या पे तो सारा राजनीति होता है कि अयोध्या में ही, अयोध्या में वो, अयोध्या में ही, अयोध्या में नौकरी नहीं है।
अगर होती तो काहे के लिए यहाँ आते?
रोजगार मामले में तो बिहार ने पूरे भारत में मुझे लगता है सर एक उदाहरण पेश किया है कि एक के बाद जी
हाँ।
कि बिहार से सीखे और सब राज्य कैसे वैकेंसी करवाया जाता है।
बिहार से सीखे योगी जी।
निष्पक्ष। हाँ तब क्या।
हाँ।
सरकार ने बिल्कुल इतिहास रच दिया।
इतिहास रच दिया। आपके यहाँ वाले सरकार इतिहास रचेंगे कब?
रच रहे हैं वो भी तो।
रच रहे हैं।
वो भर्ती ना दे के रच रहे हैं।
हाँ, वो भर्ती ना दे
ना दे के।
दोस्तों, इससे ये वास्तविकता पता चलता है कि ये घटिया प्रदेश जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पे कितना ज़्यादा रोज़गार है और ये कितना ज़्यादा खासकर इसका पूर्वांचल रीजन पिछड़ा हुआ है। आप ये सोच लीजिए कि जो पहले जो हमारे लोग कमेंट कर रहे थे पूर्वांचल के, जो पूर्वांचल के लोग हेट करते हैं बिहार को, और जो लोग बिहार के भोजपुर से पूर्वांचल में जुड़ना चाहते हैं, उन सभी घटिया और निकम्मे लोगों से मैं ये कहना चाहूँगा कि तुम भोजपुरिया लोगों, मतलब कि जो पूर्वांचल में जुड़ना चाहते हैं उनको, केवल पूरे भोजपुरिया समाज को नहीं, कि तुम्हारे जो सोच में है ना कि एक भोजपुर प्रदेश बन जाएगा तो तुम झांट कबार लोगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आज जो ऑलरेडी पूर्वांचल में हैं उनके पास तो घंटा भर की नौकरी नहीं है, वो बिहार में आकर के नौकरी कर रहे हैं।
दूसरी बात मैं ये भी कहना चाहूँगा अपने बिहार सरकार से, अपने बिहारियों से कि दूसरे स्टेट के लोगों को बिहार में एंट्री देना बंद करो, क्योंकि दूसरे स्टेट वाले लोग बिहार या फिर दूसरे स्टेट को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। बिहारी दूसरी जगह नौकरी करता है, उसके साथ भेदभाव होता है और हमारे स्टेट में आ कर के चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार UP वाले और दूसरे स्टेट वाले आकर के नौकरी करेंगे, ये कतई एक्सेप्टेबल नहीं है। भोसड़ी वाले यहाँ आके नौकरी करेंगे, यहाँ आके कमाएँगे और गाली भी बिहार को देंगे, तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। या तो बिहारियों को भी वही इज्जत मिले जो दूसरे स्टेट वाले यहाँ पर कमा खा करके पैसा कमा करके अपने स्टेट लेकर के जा रहे हैं, या नहीं तो इनके साथ भी यही सलूकी हो। टीट फॉर टैट का जो नियम है ये अपनाना होगा, नहीं तो बिहार को धर्मशाला और रैन बसेरा ये बनाना बंद करना होगा। इस चीज़ को बंद करना होगा। और कहीं ना कहीं जो इतने ज़्यादा कैंडिडेट यूपी से सेलेक्ट होकर के बिहार में आ गए हैं, इस चीज़ को कहीं ना कहीं इसके ऊपर चेक होना चाहिए कि अदर स्टेट में झारखंड है, फिर अपना और एमपी है, हिंदी प्रदेश के छत्तीसगढ़ है, तो वो सब नहीं आए और ये लोग आ गए। इस चीज़ को हमें सोचना चाहिए कि इस चीज़ का क्या परिणाम है। दूसरी बातें मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि ठीक है, ये उन लोगों को वो जवाब है जो कहते हैं कि यूपी बिहार से बहुत आगे निकल गया। कोई आगे नहीं निकला है यूपी, बस थोड़ा बहुत केंद्र और राज्य में जो एक ही सरकार है जिसके कारण कि ऐसा प्रतीत होता है, नहीं तो वो यूपी का पूर्वांचल क्षेत्र और पूरा का पूरा यूपी, राजस्थान, एमपी, हरियाणा, ये सब जो क्षेत्र है, उत्तराखंड, मैं सभी जगह घूम चुका हूँ। यहाँ की वास्तविक स्थिति बिहार से बहुत बदतर है। ये लोग अभी भी 2023 में न जी करके ये लोग बहुत पीछे जी रहे हैं। बिहार को केवल बदनाम किया जा रहा है कि बिहार बहुत ज़्यादा पीछे है, बिहार में जातिवाद है। जातिवाद सबसे ज़्यादा यूपी के पूर्वांचल क्षेत्र में है और सबसे घटिया और सबसे निकम्मा और सबसे बेकार और सबसे जहाँ पे गुंडई, दबंगई, बलात्कार, रेप, हत्याकांड है, वो सबसे ज़्यादा पूर्वांचल में है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि बिहार को रैन बसेरा बनाना बंद करो, दूसरे प्रदेश से ला कर के नौकरी देना बंद करो और अदर स्टेट वालों का नौकरी बंद करो। इस बार जो सेकंड फेज बीपीएससी टीचर का निकला है, इसमें भी शायद अदर स्टेट वालों को अप्लाई करवा दिए हैं। ये बंद होना चाहिए। होना तो ये चाहिए कि पूरे बिहार को बंद करना चाहिए, पूरे बिहार में आंदोलन होना चाहिए कि दूसरे स्टेट वालों को यहाँ पर ला कर के अप्लाई बंद किया जाए। लेकिन जो भी हो, तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ और चाहता हूँ कि सभी बिहारी भाई अपने बिहार से प्रेम करें, अपने बिहार को डिफेंड करें। और ये दूसरे स्टेट वाले जो भोसड़ी वाले, UP वाले, एमपी वाले यहाँ गांड मरवाने आ रहे हैं, इनको यहाँ पर बाकायदा इज्जत से रहना होगा। बिहार और बिहारी इतिहास, बिहारी समाज, बिहारी संस्कृति को अपना करके यहाँ पर इन्हें रहना होगा, नहीं तो इन्हें लात मार के वापस यूपी भगाया जाए। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय प्रदेश, जय भागलपुर।